आप कहने की क्या कोशिश करें, ये मुगलों की गलतियां थी जो आज कुतुब मीनार की मीनार को विष्णु स्तंभ कोई कह रहा है, कोई ताजमहल में कह रहा है कि 22 कमरे यहां पर बंद है, जहां पे हिंदू देवी देवताओं की तस्वीर है, ये सत्य है, वहां पे 22 कमरे बंद है, लेकिन वहां हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरें हैं। ज्ञानवापी में श्रृंगार गौरी की पूजा के लिए याचिका जा रही है, मथुरा में शाही ईदगाह पे बात हो रही है, तो क्या मुगलों ने यह करा था, आप ये कह रहे हैं? और क्या आप कह रहे हैं ये सब कुछ होना चाहिए अब?
नहीं अमीश भाई, हम मुसलमानों के पास हम मुसलमानों के पास एक बहुत सुनहरा मौका आया है सारे आर्गुमेंट और सारे आरोपों को अपने दामन से धोने के लिए।
कैसे?
हम मुसलमानों को ओपन चैलेंज दे देना चाहिए, चैलेंज कि यार जहां भी एक्सपर्ट ओपिनियन लेना है, जो सा दरवाजा खुलवाना है, जहां पर आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वे को ले जाना है, सब करके देख लो, उसके बाद जो तुम्हारा वो तुम्हारा और जो हमारा वो हमारा।
पर कैसे करेंगे? कोर्ट ने अगर सर्वे ऑर्डर किया तो वहां पे हंगामा मच जाता है। कोर्ट अगर सर्वे ऑर्डर कर रहा है gyanvapi masjid के अंदर तो वहां तो हंगामा मच जाता है जुम्मे के दिन।
अमीश भाई मैं कुछ कहना चाहूंगा।
ठीक है अतीकुर रहमान, 30 second, then then Shehzad
Amit ji,
Amish भाई मैं कुछ कहना
Poonawalla.
अमित अमित जी, एक गाना सुना होगा, हंगामा है क्यों बरपा थोड़ी सी जो पीली है।
अमीश भाई मैं मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं।
अमीश भाई, हम मुसलमान बेचारे ऐसे हैं जो बिना पिए हंगामा करते हैं। हम बुलडोजर नहीं चलवाएंगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे, हम पल्स पोलियो की दवा नहीं लगवाएंगे, वगैरह वगैरह वगैरह। तो कानून को सख्त होना पड़ेगा और सख्ती से पेश आना पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है रिजवान, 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 okay okay Atikur Rahman, a quick reply to Rizwan Ahmed, then Shehzad Poonawalla, the ruling party.
Amish भाई एक सवाल, Amish भाई एक सवाल। नहीं, मैं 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 आपसे मुखातिब होना चाहूंगा। आपने दो तीन जो बातें कही हैं उससे आपने कहा कि भाई वीडियोग्राफी क्यों नहीं, आपने कहा कि भाई क्यों ये प्रॉब्लम हो रहा है वीडियोग्राफी से, क्यों वहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आप मुझे छोटी सी एक बात का जवाब दीजिए अमीश भाई, आज तक के जम्मू एंड कश्मीर में प्लेबिसाइट क्यों नहीं हो पाया?
किस बात का प्लेबिसाइट?
क्या?
किस बात का प्लेबिसाइट जम्मू कश्मीर में?
जी दो दो वजह थी उसकी।
नहीं, क्यों होगा प्लेबिसाइट जम्मू कश्मीर के अंदर?
मैं नहीं मैं क्योंकि पुरानी बात है, अभी उसका कोई रेलेवेंस नहीं है। अमीश भाई मैं आपका एक पॉइंट की तरफ ध्यान दिलाना चाह रहा हूं।
नहीं, यहां अगर यहां अगर यहां अगर यहां अगर बात हुई gyanvapi masjid की, आप जम्मू कश्मीर के प्लेबिसाइट से उसको लिंक कर देंगे।
जवाहरलाल नेहरू ने यूएन की यूएन का सीज फायर कबूल किया।
और जम्मू के कश्मीर के प्लेबिसाइट का क्या मतलब है?
मैं आपका आपका ध्यान किसी पॉइंट की तरफ दिलाना चाह रहा हूं।
जिसने भी वो कहा था वो ऐतिहासिक गलती थी।
अगर आपकी मर्जी नहीं है तो आप कश्मीर नहीं जाइए, किसी और को भी आतंकवाद का फिर।
नहीं नहीं, मेरी मर्जी है, आपको मैंने मेहमान के तौर पे बुलाया है, मैं आपको राजनेताओं से पहले ले रहा हूं, तो मे, मेरी मर्जी भी है, जनता की भी मर्जी है। लेकिन आप जम्मू कश्मीर के प्लेबिसाइट की अगर बात करेंगे तो वो वो गलत होगा।
धन्यवाद, धन्यवाद।
अतीक भाई बोलिए अब अपनी बात को।
मैं सिर्फ आपका ध्यान इस पॉइंट की तरफ ध्यान दिलाना चाह रहा हूं कि क्योंकि दोनों भारत पीओके के अंदर पाकिस्तान की फौजें मौजूद थी और हमारी फौजें हमारी तरफ मौजूद थी, दोनों पीछे हटने को तैयार नहीं थे, इसीलिए प्लेबिसाइट नहीं हो पाया। यहां पर सत्ताधारी लोग काबिज हैं, वहां के लोगों को भरोसा नहीं है एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर।
गलत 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 गलत। अमीश गलत बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं अमीश, गलत बोल रहे हैं। No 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 no, गलत बोल रहे हैं।
हो सकता है।
अतीक उर रहमान देशद्रोही वाली बात कर रहा है।
अरे आप कौन होते हैं तय करने वाले?
नहीं, गलत। अब दस मिनट, दस सेकंड, दस सेकंड। नो नो, गलत बोल रहे हैं। अतीक उर रहमान गलत बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं। नो अमीश, दस सेकंड, दस सेकंड।
कहां मिर्ची लगी भाई, कहां मिर्ची लगी,
बोलिए बोलिए, आप अपनी बात को रिजवान कंप्लीट करिए दस सेकंड के अंदर।
कहां पर मिर्ची लगी?
मिर्ची नहीं लगी, पहले पढ़ के आया करो देश के दुश्मनों, देश के दुश्मनों पहले पढ़ के आया करो। प्लेबिसाइट इस मारे नहीं हो पाया था क्योंकि यूनाइटेड नेशन ने कहा था, यूनाइटेड नेशन ने कहा
अमित भाई नहीं, इस तरह से नहीं बहस होगी, इस तरह से बहस नहीं होगी। कौन है देश का दुश्मन?
कोई देश का दुश्मन नहीं है।
था कि पहले पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से कबीले और पाकिस्तान की फोर्सेस विड्रॉ
कौन है देश का दुश्मन? कौन है देश का दुश्मन? कौन है ये आतंकी?
मैं विषय पर आते हैं,
करेंगी,
ये कौन आतंकी
विषय पर आते हैं,
उसके बाद,
कह रहा है देश का दुश्मन?
विषय पर आते हैं।
उसके बाद प्लेबिसाइट
कौन
कोई देश का
होगा।
आतंकी कह रहा है
दुश्मन नहीं है,
पाकिस्तान की फोर्सेस
देश का दुश्मन?
सब देश के अभिन्न अंग हैं।
विड्रॉ नहीं करी।
कौन है ये
तुम
लेकिन लेकिन मेरा
आतंकी?
तुम हो देश के दुश्मन,
भाषा की मर्यादा, शब्दों की मर्यादा
ये कौन आतंकी बैठा है आपके
तुम हो देश के दुश्मन। और आज
अत्यंत जरूरी है।
सामने?
तुम्हारी बात जुबान पर आ गई, आज तुम्हारी बात जुबान पर आ गई। तुम हो देश
नहीं, लेकिन
ये कौन आतंकी
के दुश्मन अतीक उर रहमान,
लेकिन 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 अतीकुर
बैठा है यहां पर?
तुम हो, और तुम्हारी बात आज जुबान
रहमान, आप
कौन
पर आ गई,
आज जब चर्चा हुई,
है ये आतंकी?
तुम्हारी बात आज जुबान पर आ गई।
आज जब चर्चा हुई, चर्चा चर्चा में कश्मीर कहीं था नहीं था, चर्चा में पाकिस्तान कहीं नहीं था, चर्चा में प्लेबिसाइट आप लेकर आए, प्लेबिसाइट से आपने पाकिस्तान की फौज को कोट किया और फिर आपने बोला देखिए जैसे क्यों जम्मू कश्मीर में प्लेबिसाइट नहीं हो पाया, ऐसे ही अगर वीडियोग्राफी नहीं हो पा रही, how can you relate both of these, that's the point.
क्यों नहीं हो पाया?
और वो कंट्रोवर्शियल बात है।
क्यों नहीं हो पाया?
अब मुझे अब मुझे सरकार के नुमाइंदगी के पास जाना पड़ेगा, शहजाद पूनावाला के बाद। शहजाद पूनावाला, मैं आपको दो बयान बताता हूं, मैं आपका उस पर तवज्जो चाहूंगा, आपका रिएक्शन चाहूंगा। इनमें अगर दम है तो ताजमहल और लाल किले जैसे मंदिरों को बना के दिखाएं, सही या गलत?
ये वो व्यक्ति बयान दे रही थी जिन्होंने कहा था 370 उठाने के बाद तिरंगा लहराने के लिए कोई कंधा नहीं बचा होगा।
अब गलत है ना आपकी राय में यह बयान कि सही?
मैंने आपको जवाब दे दिया।
ठीक है, अब एक और बयान बताता हूं, जो बानवे में हुआ वो बाईस में होगा, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा मुझे समय दे दीजिए। आज चर्चा ताजमहल ज्ञानवापी की नहीं, संविधान पापी मतलब एसपी की है। ये संविधान पापी एसपी जो होते हैं ना, ये हम कागज़ नहीं दिखाएंगे, वैक्सीन नहीं लगाएंगे, बुलडोज़र नहीं चलवाएंगे, सर्वे नहीं करवाएंगे, तहखाने नहीं खुलवाएंगे, हम संविधान संविधान तो करेंगे पर मन में शरिया को बसाएंगे और वोट बैंक के चक्कर में टुकड़े टुकड़े कर देंगे। ये देश के टुकड़े टुकड़े करने वाले एसपी, संविधान विरोधी और संविधान पापियों के बारे में मैं वही मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको मैं आपको बता रहा हूं, दस सेकंड दस सेकंड आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए, आपको जवाब मिल जाएगा।
पर यह क्या कह रहे हैं? ये बानवे में जो हुआ बाईस में होगा, इसका क्या तात्पर्य है? बानवे बानवे में विवादित ढांचा ढाया गया था।
आज जब एक कोर्ट ने, वाराणसी के कोर्ट ने एक नहीं चार चार बार, और ये हाईकोर्ट में भी मामला गया, जब फैसला सुना दिया कि सर्वे होना चाहिए और सर्वे जाकर अंदर उस परिसर में 9130 तथाकथित मस्जिद परिसर में होना चाहिए, तो अबू आजमी क्या स्टेटमेंट देते हैं कि एक्शन का रिएक्शन होगा। ओवैसी क्या स्टेटमेंट देते हैं, खून की नदियां बहेंगी। वहां पे यासीन क्या स्टेटमेंट देता है, मेरे गर्दन पर तलवार रखोगे तो मैं अपनी गर्दन दे दूंगा। तो अगर इस प्रकार का, जिस प्रकार से राम मंदिर आंदोलन में भी आपको याद होगा कि ऐसे ही बयान इनके पक्ष से दिए गए थे ताकि इस मामले को राम राम भक्तों पर गोलियां चलाने वाले, धमकी देने वाले बयान दिए गए थे।
लेकिन इस बार धमकी कौन दे रहा है?
तो मैं ये वही है, ये हाँ, ये ये द, ये धमकी नहीं है।
जो बाईस बानवे में होगा वो बाईस में होगा, वो कौन धमकी दे रहा है?
आप क्या चाहते हो, जब कृष्णा जी ने दुर्योधन को आखिरी चेतावनी दी थी और आपको याद होगा उन्होंने क्या कहा था कि दे दो, नहीं कि उन्होंने क्या कहा था, नहीं कृष्णा जी ने क्या कहा था कि न्याय अगर दो आधा दो, अगर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम और रखो धरती पूरी तमाम।
यह आपके नेता है संगीत सोम।
तो ये अगर नहीं सुनते कृष्णा की चेतावनी तो कृष्णा जी धमकी नहीं दे रहे थे, चेतावनी दे रहे थे। और ये चेतावनी है, जन जन जागरण हो चुका है इस देश में। तो आज जो है वो राम भक्तों पर गोलियां चलाएंगे वोट बैंक के लिए, ये नहीं चलेगा। ये कान खोल कर सुन ले। परंतु मेरा आज सवाल सिर्फ इतना है अमीश जी, एक बात बताइए कि जब कोर्ट का बिल्कुल नहीं, बिल्कुल, पर आज देखिए, आज सवाल क्या है, आज सवाल सिर्फ इतना है अमीश जी कि जब कोर्ट का फैसला आ चुका है तो ये एसपी, ये संविधान पापी, ये कहते हैं कि हिजाब का फैसला है जंग, ऐलान जंग हो गया, लाउडस्पीकर का फैसला ऐलान जंग हो गया, यूसीसी संविधान में ऐलान जंग हो गया, काशी में ये जो फैसला आया है कोर्ट का, इसको लागू करवाने के बदले बार बार भड़काने की राजनीति क्यों की जा रही है, सवाल ये पैदा होता है।
नहीं, गोली चलाने वालों की तो सरकार ही नहीं बची ना, सरकार तो आपकी उत्तर प्रदेश के अंदर। नहीं, पर एक नहीं नहीं देखिए देखिए, ठीक है, मैं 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 अनुराग भदौरिया को चर्चा में लेकर आना चाहता हूं।
और दूसरी बात, नहीं, दूसरी बात, दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि जब भी इस देश में सनातन संस्कृति के पुनर्निर्माण की बात होती है, जन जागृति की इस विषय पर बात होती है, तो इन लोगों को हिंदुओं से, सनातन संस्कृति से ऐसी क्या, मुझे लगता है नहीं।
जी जी जी, नहीं तो अब आप अब आप बीजेपी क्या ऑफिशियली कह रही है कुतुब मीनार के का नाम विष्णु स्तंभ किया जाए, ऑफिशियली बीजेपी कह रही है?
हाँ देखिए, मैं तो ये कह, नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं तो ये कह रहा हूं, सुनिए, मैं कह रहा हूं ना, मेरी बात, मेरी बात तो, मेरी बात तो पूरी सुनिए।
नहीं कह रही है बीजेपी, या तो मानिए या इंकार करिए, या इकरार करिए या इंकार करिए। जी जी जी,
जिन लोगों को, और मैं इनको कहता हूं एआईसीसी, औरंगजेब इनका कांग्रेस कमेटी, ये एआईसीसी जब कहती है कि कुतुब मीनार पे देखो जाकर कुछ लोग वहां पर चले गए, इन लोगों को पहले बताना चाहिए कि सड़कों पर, सार्वजनिक जगहों पर जो नमाज अता की जाती है वो क्यों की जाती है, ये इस पर भी रोक मांगे। उस पर तो पुलिस की कार्रवाई हुई ना, जो आज एएसआई के एक स्ट्रक्चर पर, कुतुब मीनार पर जो लोग गए उन पर तो पुलिस की कार्रवाई हो गई, परंतु जो सार्वजनिक जगहों पर नमाज पढ़ने के लिए उनको खुली छूट मिलती है, उस पर आज ये एआईसीसी, औरंगजेब इनका कांग्रेस कमेटी, क्या इसके ऊपर स्टैंड लेगी क्या?
अच्छा ठीक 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 है, मैं समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के प्रवक्ता के पास मुझे जाना पड़ेगा। आ, मैं अनुराग भदौरिया आपका रुख करता हूं। अनुराग भदौरिया, आपका क्या स्टैंड है? आ, जो gyanvapi masjid को लेकर बात हो रही है उस पर आपका स्टैंड क्या? What is your stand? 50 second you have. Qutub Minar पर आपका स्टैंड क्या है?
मैं, मैं सारे हाँ आपने आ, आ, आप आपने सारे पॉइंट की बात की है, मैं सारे विषय पे आपको जवाब दे दे रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी मतलब आप जानते हो बहुत झूठी और जुमलेबाज पार्टी है, जिसका फुल फॉर्म पूरा देश जानता है। एक साहब कह रहे थे जो बानवे में हुआ वो बाईस में होगा, और अमित जी आप हमेशा कहते हैं जनता सही फैसला करती है। वो चिल्ला रहे थे, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता ने उनको ऐसा उठा के पटका है कि वो बाईस में चुनाव ही हार गए, बोलने लायक ही नहीं बचे हैं, तो पता नहीं किधर होंगे, खोज लेना। दूसरी बात, एक साहब कह रहे थे भारतीय संस्कृति की बात कर रहे थे, उनको शायद पता नहीं कि हिंदुस्तान का हर व्यक्ति, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे सिख हो चाहे कोई भी हो, सभी लोग हिंदुस्तान की संस्कृति का सम्मान करते हैं। अगर कोई नहीं करता है तो भारतीय जनता पार्टी करती है, इस किसी को इससे गुरेज नहीं होना चाहिए। और जिस व्यक्ति की बात हो रही थी, कह रहे थे कि इस व्यक्ति से पूछो जो मंदिर के बारे में बात कर रहा था या ताजमहल के बारे में मैडम बात कर रही थी, ये वही मैडम है जिसके साथ भारतीय जनता पार्टी गले से गले मिला के सरकार की मलाई खाई थी तीन साल।
आपका स्टैंड क्या है?
भूल गए ये बात। ये भारतीय जनता पार्टी अपने सुविधा अनुसार चलती है। ये भारतीय जनता पार्टी को कोई लेना देना नहीं है, ना उसको ताजमहल से लेना दे...
आपका स्टैंड क्या है ज्ञान वापी? देखिए हमें पता है जब रामलला का रामलला का मंदिर था तो आपका स्टैंड क्या था?
अरे सुन तो लीजिए मेरी बात, अरे मैं पूरा जवाब देना चाहता हूं, आ रहा हूं ना पूरी, अरे पूरी अबे आप 20 मिनट बाद आए हो तो मेरी बात सुन लो, सबको मौका दिया है, मुझे भी मौका दे दो बात करने का।
ज्ञान वापी पर आपका स्टैंड क्या है? हाँ आइए जल्दी आइए ना उसी पे। ना 20 मिनट बाद नहीं, 18 मिनट वो चर्चा को शुरू हुए हुए। आपके पास 30 सेकंड का समय, जवाब दीजिए।
तो आप अब मुझे 25 मिनट बाद आए होंगे, अब मैं अपनी बात कह लूं, इतने में तो मैं अपनी बात कह लेता। इनको ना gyanvapi मंदिर से कोई लेना देना है, क्योंकि ये वो
मंदिर ने
ज्ञान वापी मस्जिद है, आपने मंदिर मान लिया उसे,
लोग हैं जो संविधान को नहीं मानते, ये लोग हैं जो न्यायपालिका को नहीं मानते।
बहुत अच्छी बात की, बहुत अच्छी बात।
हम लोग संविधान और न्यायपालिका को मानने वाले लोग, अरे अमीश जी आप बोलने नहीं दोगे तो हम क्या करें बताइए।
आपने गलत, आपसे त्रुटि हो गई।
हम संविधान और न्यायपालिका को मानने वाले लोग हैं।
नहीं, ये बाहर से जितने भी हरे भरे हो, अंदर से तो सच निकल आना है।
और सुन तो लीजिए, अब आप, आप अरे मैं बीजेपी को बोल रहा हूं, आपको नहीं बोल रहा हूं।
ये बाहर से हरे भरे होना चाहिए, परंतु अंदर से सच निकल आया।
अच्छा अब मैं बोल लूं?
वो सही आपने बोला, आपने तो वो बोल दिया जो कोर्ट ने अभी तक नहीं बोला।
अच्छा बोलने दें, हम बोले।
आपने सही बोला, gyanvapi मंदिर। और देखिए पश्चिमी दीवार पर मां श्रृंगार गौरी है, वहां पर गणेश जी है, नंदी जी है, कमल के चिन्ह है, कमल का फूल है, स्वस्तिक है।
अरे भाई मैं बोल लूं, अरे आप मैं बोल लूं भाई, मैं बोल लूं भाई, ये क्या बात है अमीश जी, आप डिस्टर्ब करते हो, मैं आपकी डिबेट से उठ जाऊंगा अमीश जी।
तो आपने तो सही बोला कि केवल एक गुंबद लगा के मंदिर मस्जिद नहीं बनता, टोपी लगाकर और ये अनुराग अनुराग जो है वो मुसलमान नहीं बन सकता।
अगर आप अमीश जी गेम प्लान करोगे कि gyanvapi masjid की बात करोगे तो मैं उठ जाऊंगा डिबेट से। ये सब अब मैं अपनी बात कह लूं या चुप हो जाऊं?
वैसे आपने सही बोला, आपने सही बोला।
अब मैं अपनी बात कह लूं, मैं आपके बीच में नहीं बोला था, मैं आपके बीच में नहीं बोला था, अमीश जी इनके बीच में नहीं बोला था।
आपके आपकी जुबान पर आज मां सरस्वती विराजमान है, आपने बहुत सही बोला।
अमीश जी आपको खेल कराने मजा आता है तो चुप हो जाता हूं।
नहीं, आपने तो बहुत सही बोला, हम तो सब स्वीकार कर रहे हैं, हम तो आपका स्वागत कर रहे हैं।
अमित जी आप मजाक कराओ खेल, अमित जी आप खुद ही बीजेपी से मिले हुए हो, आप डिबेट कराना नहीं चाहते हो।
आज आज देखिए, आज अच्छा किया, आज अच्छा किया आप नींबू, घंटा, कद्दू, लौकी, आलू कुछ नहीं लाए,
बीजेपी ने बोला मैं चुप था, अब बीजेपी का व्यक्ति बोल रहा है, आप आप चुप बैठ गए, अब आप एकदम शांत
अरे देखिए
आज आप सच ले आए, आज आप
हो गए।
देखिए अब अब अब
जुबान पर सच ले आए।
अब मैं बोलूं, अब मैं बोलूं,
अब अब आप बताइए, आप ही ने बोल दिया gyanvapi मंदिर, आप ही ने तो बोला gyanvapi मंदिर है वो।
अच्छा अरे सुन तो लीजिए, मुझे बोलने तो दीजिए।
आपसे हो सकता है गलती से, एक सेकंड
इनको भी पता है।
हाँ ठीक है अमित जी, अच्छा ठीक है, अरे आप बोलने नहीं देंगे।
एक सेकंड, गलती से निकला है, एक second, let him clarify Shehzad, it is unfair on your part. आपने gyanvapi मंदिर में बोल दिया, आपसे वो गलती हो गई, उसको करेक्ट कर लीजिए।
अरे मैं अपनी बात कह लूं, gyanvapi masjid की जो बात हो रही है, मैं अपनी बात कह लूं भाई, नहीं कहने देना है तो बोल दो, नहीं कहने देना है।
जो gyanvapi masjid की बात हो रही है, सीधी सी बात है कि भारतीय जनता पार्टी की ज़िम्मेदारी होती है, ज़िम्मेदारी होती है कि देश के अंदर में कानून व्यवस्था बनाए रखने की ज़िम्मेदारी किसकी है?
आ
सरकार की है। अब सरकार कह रही नहीं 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 ये नहीं जाने दे रहे हैं, वो नहीं आने दे रहे हैं, मतलब खुद ही नाटक करती है भारतीय जनता पार्टी।
ठीक है ठीक है ठीक है
इसका दस सेकंड में जवाब।
कमाल की बात है। इसकी मतलब कि कानून व्यवस्था आपकी फेल है, आप कानून व्यवस्था बनाए रखने में कामयाब नहीं है, इसलिए
ठीक है, जवाब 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 शहजाद।
देखिए
आपको मानना चाहिए कि आप सत्ता में रहने लायक नहीं है, क्योंकि जो सरकार कानून को नहीं मान रही है, जो न्यायपालिका को नहीं
देखिए मैं इसका
तो आपकी नजर
मान रही है, जो
जवाब
में जो लोग
संविधान को नहीं मान रही है, वो सरकार रहने
दे देता हूं।
जो लोग जो लोग वहां पर जो लोग वहां पर वीडियोग्राफी नहीं होने दे रहे थे, कोर्ट कोर्ट के फैसले के बाद वहां वीडियोग्राफी नहीं होने दे रहे थे, वो गलत है ना?
लायक नहीं है। ये सरकार, ये सरकार, सरकार यहाँ पे सब, और इक्यानवे का कानून, इक्यानवे, अब मैं बोल लूं अपनी बात,
ना देखिए
नहीं नहीं
अपनी बात
अनुराग, अनुराग इधर उधर
देखिए
बोल लूं।
की बात मत करिए,
अमीश जी आप बोलने नहीं देते,
अमीश
गोल पोस्ट मत बदलिए।
दिक्कत है, आप बीच बीच में बोलते रहते हैं, आपका क्या करें भाई, आप सब देख रहे हैं कि आप क्या नाटक कर रहे हो।
आप मानिए जो लोग वीडियोग्राफी नहीं होने दे रहे थे वो गलत थे। ओके, शायद नाटक कौन कर रहा है
देखिए अमीश जी, नहीं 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 अमीश
मैं बोल लूं, मेरी बात
वो पता लग रहा है,
जी, अमीश जी,
तो पूरी होने दीजिए।
नाटक कौन कर रहा है वो पता लग रहा है। बोलिए ना अपने मुंह से, जो वीडियोग्राफी नहीं होने
अमीश जी,
BJP, बीजेपी,
दे रहे थे वो गलत था।
अमीश जी,
बीजेपी, BJP,
नहीं, बीजेपी ने रोका क्या वीडियोग्राफी करने से? ये
मैं जवाब देता
बीजेपी, बीजेपी नाटक कर रही है, असली मुद्दों से ध्यान भटकाने की बात
वहां पर जो लोग आए हुए थे उन्होंने रोका है।
अच्छा अब मैं जवाब दे दूं?
कर रही है। ये बहुत झूठी पार्टी है। इसका काम है कि
अब मैं अब मैं जवाब दे दूं।
ठीक है, आप असली मुद्दों से
देखिए ठीक है,
महंगाई बेरोजगारी पे चर्चा ना हो जाए,
ध्यान हटा रहे हैं।
नहीं नहीं
ललितपुर की बेटी पे चर्चा ना हो जाए, चर्चा ना
ठीक है अनुराग, अनुराग होल्ड ऑन।
ठीक है ठीक है ठीक है,
हो जाए चंदौली की बेटी पे चर्चा ना हो जाए, हाथरस की
अरे एक सेकंड, एक second
आ,
बेटी पे चर्चा ना हो जाए, Unnao की बेटी पे चर्चा ना हो जाए, और ये नींबू पे
Anurag Bhadauria, correct your fact. Court ने बोला है
ठीक है
चर्चा ना हो जाए कि नींबू
सर्वे कराने के लिए,
अमीश
यहाँ
भारतीय जनता पार्टी ने नहीं बोला सर्वे कराने के लिए,
जी, देखिए अमीश जी,
रुपए का एक मिल रहा है, इस पर चर्चा ना हो जाए, दाल दो सौ रुपए किलो होगी,
ऑनरेबल कोर्ट का फैसला है ये। नहीं, कमाल की
अमीश जी,
चर्चा ना हो जाए, डीजल पेट्रोल यहाँ पे एक सौ बीस रुपए लीटर हो गया, उस पर चर्चा ना हो जाए, चर्चा ना हो जाए कि बिजली यहाँ बंद हो गई है, यहाँ दस दस घंटे बिजली ना हो जाए कि स्वास्थ्य व्यवस्था उत्तर प्रदेश में शर्मा।
बात है, बीजेपी के विरोध के चलते आप लोग ये भी भूल जाते हो कि फैक्ट्स क्या है। रुकिए अनुराग, नहीं नहीं अनुराग, अनुराग होल्ड ऑन, अनुराग मेरा निवेदन स्वीकार करिए, ऑडियो डाउन करिए।
जी
बीजेपी ने नहीं बोला है सर्वे कराने के लिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने नहीं बोला है। Correct your fact, honourable court ने बोला है। ऑनरेबल कोर्ट ने वीडियोग्राफी के लिए बोला और वहां पर जुम्मे की नमाज के दिन नहीं हुई वीडियोग्राफी।
जी अमीश जी देखिए, आज आज समाजवादी पार्टी ने दो सत्य बताए। एक तो उन्होंने जो असलियत है वो जो वहां पर आपको विवादित ढांचा उसका सही नामकरण आज समाजवादी पार्टी ने किया, और दूसरा इन्होंने जो कहा कि वहां पर जो वीडियोग्राफी करने वाले लोगों को रोक रहे थे उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, मतलब कि वो संविधान पापी अर्थात एसपी के लोग थे।
जी जी
अब मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि एसपी का जो मेन मुखिया है, जो अबू आजमी कहता है एक्शन का रिएक्शन होगा अगर वीडियोग्राफी की जाएगी, तो ये संविधान पापी के ऊपर क्या कार्रवाई होगी?
ठीक है, ठीक है, जवाब जवाब ले लेते हैं।
दूसरी बात, जब मथुरा में श्री कृष्ण मंदिर की बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मुसलमान धरने पर बैठ जाएंगे जैसे किसान बैठे थे, यही बर्क ने कहा था।
मैं, मैं जी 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 जी
तो आज वो संविधान पापी को भी चिन्हित करके पार्टी से निकाले। परंतु अगली एक बात मैं
ठीक ठीक है, ठीक है। एक मुझे मुझे सुरेंद्र राजपूत के पास जाना है। सुरेंद्र राजपूत, क्या आपको लगता है आ, कानून सम्मत काम होना चाहिए? अगर gyanvapi मस्जिद में कानून सम्मत काम होना है तो उसको होने देना चाहिए।
अमीश भाई बहुत शुक्रिया। कहते हैं ना कि कैसे कैसे सपने पाले बैठे हैं, सब पानी में कांटा डाले बैठे हैं।
ये भाजपा वाले जमीन के नीचे से विवाद को खोद खोद करके जो है ना वर्तमान को बर्बाद क्यों करना चाहते, ये समझ के बाहर है।
भारतीय जनता पार्टी को संविधान से कोई लेना देना नहीं है, सत्ता से मतलब है।
एक बात बहुत साफ है, देश संविधान से चलता है और जो संविधान सम्मत चीज है उसका कोई विरोध करे तो ये सरकार और सरकार के अंगों का कार्य है कि वो उस चीज को विधि व्यवस्था को लागू करे। अगर कोई वहां पर लोग इकट्ठे हो रहे हैं तो ये सरकार की जिम्मेवारी है कि उनको लोगों को इकट्ठे नहीं होने दे।
ठीक है, मैं एक ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, ब्रेक के बाद आप ही के पास आऊंगा।
और जैसे अब 22 कमरे।
मैं सुरेंद्र राजपूत एक अंतराल के लिए रुक रहा हूं, अब देखते रहिए aar paar.